Okay, so lower layers में सबसे पहले चलिए बात कर लेते हैं ट्रांसपोर्ट लेयर के बारे में, राइट। तो this is the core of your model, osi model, tcp/ip, whatever, and it is like the interconnection point between upper layers and lower layers. और ये वही लेयर है जहां पे एक्चुअल डेटा ट्रांसफर होता है आपका, राइट। Um, इसमें process to process delivery of entire message in a sequential order, ठीक है, with the help of port numbers. चलो थोड़ा सा होल्ड करते हैं इस वाले पॉइंट को भी। Process is an application program running on a host. चलो इसको थोड़ा सा मैं बताता हूँ आपको कि अगर मैं चलता हूँ इंटरनेट पे, ठीक है, एक सिंपल सा एग्जांपल समझेंगे इससे पहले कि जैसे मैं ना इस वाले कंप्यूटर में इंटरनेट चलाना चाह रहा हूँ, तो मैंने अभी क्या चला दिया, गूगल डॉट कॉम, ठीक है। एक और लेट्स से मैंने टैब यूज किया, यहाँ पे मैंने चला दिया Facebook dot com, okay, whatever, let's say log in, और मैंने लॉग इन कर लिया और ये मेरी फेसबुक की प्रोफाइल खुल गई। ऐसे ही आप मान लो यहाँ पे जीमेल अगर एक्सेस करना चाहते हो, ठीक है, तो जीमेल पे साइन इन करोगे, आपका अकाउंट खुल जाएगा वो। तो ऐसे चार पांच जितने भी आप टैब्स, अब सोचो जितना आपके पास रैम होती है ना उसके हिसाब से, तो दो चीजों पे डिपेंड करता है ये कितने नंबर ऑफ टैब्स आप ओपन कर सकते हो। Will talk about that, but for now let's say हमने तीन चार पांच टैब्स ओपन कर लिए। चलो तो हम क्या करते हैं, ये मेरा कंप्यूटर या लेट्स से अगर आप वाईफाई राउटर के थ्रू जुड़े हुए हो ना, राउटर के थ्रू, और आप वो वाला इंटरनेट चला रहे हो, अम, कौन सा जो वाईफाई राउटर के थ्रू चलता है, अम, लेट्स से आपने <clears throat> जियो का, एयरटेल का या कोई भी, या फिर ऐसा भी हो सकता है मैं मोबाइल से, और जो अपना मोबाइल रिचार्ज होता है ना, टावर वाला वाईफाई वाला, वो वायरलेस, वो भी आप इंटरनेट चला सकते हो। प्रोसेस सेम है, बट पॉइंट क्या है देखो, जब हम आगे बात करेंगे अभी ना transport network data link layer, वहां पे हम डिफरेंट टाइप ऑफ एड्रेसिंग बात करेंगे। तो एक होता है ip address, एक होता है mac address, और एक होता है port address. तो ये तीन एड्रेस तीन अलग अलग लेयर्स पे आता है। डेटा लिंक लेयर में बात होती है तुम्हारी हार्डवेयर एड्रेस की, या जिसको हम जनरली बोलते हैं mac address, media access control. जब तुम्हारी नेटवर्क लेयर की बात आती है उस पर आप बोलते हो ip address, और जब तुम बोलते हो ट्रांसपोर्ट लेयर उस पर बोलते हैं port address. तो ये थोड़ा सा समझना है अपने को कि भाई mac address क्या है, क्या काम करता है, ip address क्या है, काम करता है, और port address क्या है, ये क्या काम करता है। देखो लेट्स से अभी यहाँ पे ना एक स्विच लगा हुआ है, for example there is a switch, और इस स्विच से आपने मल्टीपल डिवाइसेस जोड़ रखे हैं, अकेला डिवाइस नहीं है, मल्टीपल वन टू थ्री डिवाइसेस है, अब सबको इंटरनेट चलाना है, ठीक है। अब देखते हैं अगर कि तीनों डिवाइस सेम कनेक्शन यूज कर रहे हैं इंटरनेट का और यहीं से इंटरनेट चलाना है। अब mac address जो होता है वो बेसिकली हर एक डिवाइस का इनबिल्ट एड्रेस होता है। तो मान लिया मैंने पहले डिवाइस का mac address ए है, दूसरे का बी है और तीसरे का सी है, ठीक है। तो मैक का काम क्या होता है, मान लो तुमने ना इस वाले कंप्यूटर को कहीं नहीं लगाया है, ये लैपटॉप है, मोबाइल है, ये खो गया है, ठीक है। अब पूरी दुनिया में इसको पहचानना है, ढूंढना है, तो इसको ट्रेस करने के लिए जो पुलिस वाले और वो सब यूज करते हैं नंबर्स, वो कौन सा नंबर ढूंढेंगे इसका? मोबाइल के केस में तो एक तो होता है ना I M E I number होता है, ऐसे ही इनके केस में ना mac address होता है, बड़ा ही जो यूजफुल होता है। तो ये डिवाइस की इंडिविजुअल आइडेंटिफिकेशन होती है कि अगर आप इसको यूज कर रहे हो अकेला अकेला और ये मैन्युफैक्चरर की तरफ से मिलता है आपको, तो इस डिवाइस आपकी मेरी पहचान क्या है, हमारा नाम है और मोबाइल नंबर जो है मेरे मोबाइल की पहचान है अगर आप बोलोगे तो। ऐसे इस कंप्यूटर की पहचान क्या है, वो होता है इसका mac address, ठीक है। सो कोई भी डिवाइस जब आपको नेटवर्क में लाना है, उसका पार्ट बनाना है, तो ये एड्रेस उसके पास होना ही होना चाहिए। तो ये 48 बिट का होता है, हेक्साडेसिमल होता है, ये हम बाद में बात करेंगे, बट फिलहाल क्या जानना है, एक हार्डवेयर का एड्रेस जब मैन्युफैक्चर होती है कोई चीज, उसको ट्रैक करने के लिए उस कंपनी को भी पता होना चाहिए। अब जैसे आ, किसकी बात करें, लेनोवो को पता होना चाहिए कि आज तक मैंने ना 50 लाख लैपटॉप बनाए हैं, तो हर एक का ट्रैक उनके पास होना चाहिए, सीरियल नंबर, तो वो सीरियल नंबर mac address है, सिंपली आप बस ऐसा समझिए फिलहाल के लिए, आगे हम डिटेल में बात करेंगे। तो इनबिल्ट हो गया उसका mac address हर एक डिवाइस का। चलो इसका फंक्शन मैंने बता दिया इंडिविजुअल आइडेंटिफिकेशन के लिए, थोड़ा सा और आगे डिस्कस करेंगे। दूसरा फिर अब बात आती है आईपी की, कि हर किसी के पास क्या होना चाहिए, ip address. मैक का तो अलग काम था, इंडिविजुअल डिवाइस यूनिक आइडेंटिफिकेशन। ये भाई एक नेटवर्क में आपने कुछ डिवाइसेस लगाए हैं, जैसे यहाँ पे ना एक प्रिंटर भी लगा हुआ है, तो इस प्रिंटर का mac address है डी, ओके। तो अब A B C pieces D का एक्सेस करना चाहते हैं, तो अगर सोचो ना कि भाई mac address की हेल्प से ये प्रिंट ले लेंगे इस नेटवर्क में स्विच के साथ लगाने से, तो पॉसिबल नहीं है। तो सिर्फ mac address के थ्रू कम्युनिकेशन नेटवर्किंग नहीं हो सकती, you need another address which is called IP address. तो इसलिए बोलते हैं नेटवर्किंग में if you want to use network and internet resources you need at least two addresses, one is your MAC address and two is your IP address. तो मैक ने उसको फिजिकल पहचान दे दी, आईपी उसको नेटवर्क में पहचान देगा, प्रिंटर कौन है, ओके, ये पीसी कौन है, ये वाला पीसी कौन है, तो उनके लिए चाहिएगा ip address. तो मैं मान के चलता हूँ आईपी फर्स्ट का है वन, दूसरे का है, तीसरे का है और इसका है ये। Again I am saying IP के बारे में जो डिटेल है, 32 बिट है, बाइनरी है या डॉटेड डेसिमल नोटेशन है, ये सब हम आगे सेपरेट चैप्टर्स में बात करेंगे। फिलहाल two addresses, one MAC physical unique identification, second IP लॉजिकल और identification in a network. Logical क्यों है? आप मैक चेंज नहीं कर सकते, जो मैन्युफैक्चरर ने दिया है वही मिलेगा। आईपी आप चेंज कर सकते हो किसी भी टाइम पे। आज इसकी आईपी लेट से टेन डॉट वन है इस नेटवर्क के हिसाब से, कल किसी और रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसकी आईपी फिफ्टी डॉट इलेवन भी हो सकती है। तो दैट इज लॉजिकल। और मैक क्या था? फिजिकल, कांस्टेंट एक तरह से। चलो हमने बात कर ली मैक एंड आईपी। उसके बेसिस पे हम आ, अगर अब जो पीसी ए पीसी वन है, मैं इसको बोल रहा हूँ पीसी वन, ठीक है, और ये पीसी टू, पीसी थ्री एंड ये प्रिंटर पी आर वन। तो पीसी वन को प्रिंटर वन से प्रिंट लेना है तो इसको mac address भी लगाना पड़ेगा अपनी रिक्वेस्ट के साथ और अपना ip address भी लगाना पड़ेगा। ये बोलेगा कि भाई मैं A PC one with MAC address A and IP one want to take the print out from what, एक एड्रेस तो ये होगा सोर्स का, एक डेस्टिनेशन का जाएगा। मैं with D MAC address and I P four इससे प्रिंट लेना चाहता हूँ, तो ये आपकी रिक्वेस्ट में जाते हैं। तो हम आगे पूरी डिटेल में पढ़ेंगे, बट यस इस तरह से हमारा कम्युनिकेशन प्रोसेस होता है। इसके पास ये जब आएगी ये क्या समझ जाएगा कहाँ से आया है, ये ए से रिक्वेस्ट आई है, जिस आ, मतलब पीसी वन से आई है, इसका mac address ए है और आईपी वन है। और क्या ये मेरे लिए है? हाँ, क्योंकि मेरी आईपी फोर है, मेरा मैक भी डी है। ये फिर इसको रिप्लाई करेगा, ये बोलेगा कि मैं डी मैक और फोर आईपी वाला प्रिंटर उसको रिप्लाई कर रहा हूँ, किसको? ए मैक और वन आईपी वाले कंप्यूटर को। तो फिर वो सिर्फ उसके पास ही प्रिंट जाएगा, इनके पास नहीं जाएगा। इस तरह से आइडेंटिफाई होती है चीजें नेटवर्क के अंदर। जैसे हमारे घर के नंबर है, पिन कोड के नंबर है, मोबाइल नंबर है, आइडेंटिफिकेशन के लिए हमारे नाम है, ऐसे ही एड्रेसेस होते हैं नेटवर्किंग में आइडेंटिफिकेशन के लिए। Okay, I hope that makes sense up to this point. इतने से तो चलो ओके है, रिपोर्ट सब कुछ ठीक चल रहा है यहाँ तक। अगर हम प्राइवेट नेटवर्किंग की बात कर रहे हैं तो कोई अभी तक उलझन नहीं है। उलझन कब आएगी? जब आपको पब्लिक इंटरनेट चलाना होगा। कैसे? देखो जरा, आपने बोला कि भाई ये एक कंप्यूटर है, ठीक है, जैसे यही मेरा मान लो जिसमें तीन टैब चला रहा हूं मैं, और ये राउटर से जुड़ा है, ठीक, राउटर जुड़ा है आईएसपी यानी कि इंटरनेट से, ओके, और इस पे आप तीन टैब चलाना चाहते हो। आईपी इसकी क्या है, मैंने मान लिया वन, mac address क्या है इसका ए, ओके। ऐसे ही राउटर की भी आईपी और मैक होता है, यहाँ पे भी आईपी और मैक होता है, हर जगह जहां से भी आप जुड़ते हो आईपी और मैक हर जगह का मिलेगा। चलो ये सर्वर है, इसका आईपी है टू और मैक है बी। दूसरा सर्वर, ये सर्वर एक्स है, मान लो एक्स डॉट कॉम, ये तुम्हारा वाई डॉट कॉम, इसका आईपी थ्री मैक सी। ऐसे ही तुम्हारा आईपी फोर मैक डी, ये जेड डॉट कॉम, कोई भी अलग अलग सर्वर है, फेसबुक, जीमेल, व्हाट्सएप, सब कुछ भी मान सकते हो। यहां से जब तुम रिक्वेस्ट करोगे इंटरनेट की, अपने राउटर को करोगे, राउटर आईएसपी से करेगा। उस पैकेट में जो तुम्हारा सोर्स है वो कौन है, वन एंड ए वाला। डेस्टिनेशन कौन है, मान लो तुम इससे ना, ये पहली रिक्वेस्ट है एक्स वाले से इस वाले सर्वर के लिए, तो तुम कहोगे I am requesting for two and B, भाई जिसके आईपी टू हो और मैक बी। और ध्यान रखिए ऐसा सर्वर दुनिया भर में एक ही होगा, कोई दूसरा सर्वर ऐसा कभी नहीं होगा जिसपे ये टू और बी मिल जाए तुम्हें, कुछ अलग ही मिलेगा, ठीक है। चलो फिर तुमने बोला कि मैं अब एक और टैब चलाना चाहता हूँ दूसरे सर्वर में, जीमेल चला रहा हूँ, पहले फेसबुक चलाई अब जीमेल चला रहा हूँ। फिर तुम्हारी रिक्वेस्ट जाएगी, ठीक। और इसमें फिर क्या रहेगा, जो सोर्स रहेगा, सोर्स तो सेम है भाई, वन से आ रही है ए मैक वाले से, लेकिन अब जाना कहाँ है, थ्री आईपी और सी मैक वाले के पास, ठीक है। और ऐसे ही तुमने मान लो एक और रिक्वेस्ट करी, तीसरा टैब, वो भी किसके लिए, मान लो जेड डॉट कॉम, तो वन ए से आया और जाना है फोर डी के लिए। चलो ये रिक्वेस्ट सारी कहाँ गई तुम्हारी, आईएसपी, पहले राउटर तक फिर आईएसपी तक। अब आगे अपने अपने सर्वर्स तक जाएंगी, डेस्टिनेशन तक जाएंगी। इसने रिक्वेस्ट रिसीव करी, देखा कहाँ से आया है, वन ए से आया है। अब उसको रिप्लाई करेगा ये, तो रिप्लाई के टाइम पे मैंने बताया रिवर्स हो जाएगा ना प्रोसेस, कि जैसे इधर से ये क्या प्रोसेस है, इनकैप्सुलेशन, ये इसने रिसीव किया वन ए से आया फोर डी यानी मेरे पास, इसको खोला, इस प्रोसेस को बोला इनकैप्सुलेशन, ये क्या हुआ, डी इनकैप्सुलेशन, खोलना उसको। बट अब ये रिप्लाई भी तो करेगा कि चलो ठीक है जी, अब मैं इसको, जैसे आपने उस पे फेसबुक वाले पे क्लिक किया होगा तो लॉगिन का पेज आया ना, तो रिप्लाई आया आपके पास कोई। अब वो रिप्लाई फिर दोबारा क्या होता है, एक नया पैकेट इनकैप्सुलेट होता है। वो कहेगा अब मैं भेज रहा हूं किसको, वन ए वाले को, तो सोर्स डेस्टिनेशन बन जाएगा, डेस्टिनेशन सोर्स बन जाएगा। वापस आगे रिक्वेस्ट, सेम काम किस पे होगा, तुम्हारे बाकी सर्वर। ये कहेगा कि मेरे पास कहां से आया था, वन ए से थ्री सी के लिए, अब थ्री सी मैं वापस भेज रहा हूं किसको, वन ए को। ये देखो जी चला गया, अब इसके पास एक और वापस आ गया। सो जितने भी तुम्हारे पास रिक्वेस्ट गई होंगी उनके रिप्लाईज भी आए होंगे। चलो तो इसने बोला था कि मैं टू बी वाला किसको भेज रहा हूं अब रिक्वेस्ट वापस रिप्लाई वन ए वाले को। चलो जी कोई दिक्कत नहीं है। अब इस राउटर की कंफ्यूजन समझो जरा बेचारे की। जाते हुए तो ठीक था कि भाई एक आईपी अलग अलग डेस्टिनेशन पे जा रहे थे, ठीक है, सोर्स एक था पर डेस्टिनेशन अलग अलग थे। जैसे ये मेरा क्या है, अगर मैं इसको कॉमन बोल लूं, दिस इज सोर्स वन और ये क्या है, डेस्टिनेशन वन, डेस्टिनेशन टू, डेस्टिनेशन थ्री। तो पहले क्या आ रहा था राउटर के पास, सोर्स वन से डेस्टिनेशन वन के लिए, सोर्स वन से डेस्टिनेशन टू के लिए, सोर्स वन से डेस्टिनेशन थ्री के लिए, तो भेज देगा अलग अलग डेस्टिनेशन पे, देखो कोई दिक्कत नहीं है। बट जब रिप्लाई आ रहे हैं ना उधर से उधर से हर जगह से, क्या हो रहा है कि डेस्टिनेशन तो अलग अलग है, डेस्टिनेशन वन से सोर्स वन के लिए आया, डेस्टिनेशन टू से सोर्स वन के लिए आया, डेस्टिनेशन थ्री से सोर्स थ्री के लिए। अब ये जो राउटर है ये कंफ्यूज है, कैसे भाई? अब मैं सोर्स वन पे मेरे को भेजनी है रिप्लाई, पर मुझे नहीं पता कि ये x डॉट कॉम का टैब कौन सा है, y डॉट कॉम का कौन सा है, फेसबुक का कौन सा है, जीमेल का, क्योंकि मेरे को तो सिर्फ आईपी पता है और मैक पता है। तो आईपी मैक का यूज करके उस रिक्वेस्ट को, रिप्लाई को, सॉरी, मैं यहाँ तक तो भेज दूंगा, कंप्यूटर तक तो भेज दिया, आगे टैब में कैसे भेजूं ये तो नहीं पता ना कि ये टैब कौन सा है, ये टैब कौन सा है एंड ऑल, समझ रहे हो। यहाँ पे आके आईपी और मैक की लिमिटेशन आ जाती है कि भाई आप मैक तो डिवाइस पहचान लेगा, मतलब इंडिविजुअली फिजिकली, आईपी नेटवर्क में डिवाइस पहचान लेगा, जैसे इसने ये अगर यहाँ पे स्विच होता फॉर एग्जांपल, और जैसे पिछला एग्जांपल था ना हमारा, बहुत सारे ऐसे डिवाइसेस होते हैं दस बीस पचास सौ हजार, उनमें से पहचान लेता कि ये कौन सा है पर्टिकुलर, ये वन ए कौन है। पर इसमें टैब्स में ये पता है कुछ ऐसा है, अगर आप बोलो ना कि भाई थोड़ा सा मैं इसको अगर ना ऐसा है कि आप, ये बड़ा फेवरेट एग्जांपल है मेरा, आप कहीं भी पाओगे यही एग्जांपल शेयर करता हूँ मैं, क्योंकि इतना रेलेवेंट एग्जांपल। मान लो कि एक बिल्डिंग में आप रहते हो, ठीक है, और उस बिल्डिंग में आपके तीन फ्लोर्स हैं फॉर एग्जांपल इस तरह से, और ये ग्राउंड फ्लोर हो गया आपका, फर्स्ट फ्लोर हो गया और ये सेकंड फ्लोर। ग्राउंड फ्लोर वाले बंदे ने डोमिनोज को कॉल किया, पिज्जा मंगवा लिया। सेकंड फ्लोर वाले बंदे ने केएफसी को कॉल किया और कुछ मंगवा लिया, जो भी है। चलिए जी, फर्स्ट फ्लोर वाले ने कॉल किया आपके किसी एक ऑर्गेनाइजेशन में, लेट्स से आचार्य प्रशांत की संस्था संस्था में फोन किया और इन्होंने गीता मंगवा ली, चलो जी ये लो। तो पॉइंट क्या है, इन्होंने अपना एड्रेस दे दिया घर का, ये जो घर का नंबर है ये हंड्रेड है फॉर एग्जांपल, ओके। यहां से जो बंदा आया होगा वो तुम्हारे पास आ गया, लो जी। यहां से जो दूसरा बंदा आया होगा वो डिलीवर करने, वो यहाँ आ गया, लो जी। तीसरा बंदा भी आया होगा, वो घर के बाहर तो सब खड़े हो गए आके, क्योंकि सबको आपने क्या दिया था, सिर्फ घर का नंबर, फ्लोर का नंबर नहीं बताया आपने, रूम का नंबर नहीं बताया आपने। That is the same confusion जो हम वहां फेस कर रहे हैं। तो आपको अपने मैक और आईपी के साथ साथ क्या बताना पड़ेगा, अपने घर का नंबर, सॉरी अपने फ्लोर का रूम का नंबर। तो उस केस में अगर हम बात करें तो हमें क्या बताना पड़ेगा, इस टैब का नंबर, किस टैब से आए हो भाई साहब आप, ब्राउजर से आए हो तो एप्लीकेशन लेयर ने बता दिया, बट ब्राउजर में आगे किस टैब से आए हो, ब्राउजर में तो पचासियों टैब हो सकते हैं। तो उसके लिए हमारा एक कॉन्सेप्ट आता है port numbers का, ठीक। तो पोर्ट नंबर जो है वो यूज होंगे किस लेयर पे, ट्रांसपोर्ट लेयर पे। तो ट्रांसपोर्ट लेयर क्या करती है, ये टैब्स आइडेंटिफिकेशन बोलते हैं हम इसको, और इसको फिर हम टेक्निकली बोलते हैं तुम्हारा प्रोसेस आइडेंटिफिकेशन। तो ये एक प्रोसेस है, ये एक प्रोसेस है, ये एक प्रोसेस है। एक मशीन पे तुम्हारे थाउजेंड्स ऑफ प्रोसेसेस रन कर सकते हैं, राइट। तो पोर्ट नंबर ट्रांसपोर्ट लेयर पे होता है और इसको बोलते क्या है, प्रोसेस एड्रेस या port address, ठीक है। प्रोसेस आइडेंटिफिकेशन के लिए नाम क्या है इसका, port address.
ठीक है, अब ये 16 बिट का होता है, ये है वो है, वो सब हम बाकी बातें बाद में करेंगे जब हम ट्रांसपोर्ट लेयर का डेडिकेटेड चैप्टर पढ़ेंगे। बट यहाँ से आइडिया क्या होगा, तीन एड्रेस है, data link layer, mac address, physical address या हार्डवेयर एड्रेस बोलते हैं, देन तुम्हारा network layer, IP address, logical address. तो इसका और इसका काम समझ लिया, ये इंडिविजुअल फिजिकल आइडेंटिफिकेशन, ये नेटवर्क में डिवाइस की आइडेंटिफिकेशन, और देन port address तुम्हारा, सॉरी ट्रांसपोर्ट लेयर पे port address, और वो किसके लिए है तुम्हारा प्रोसेस आइडेंटिफिकेशन। आई गेस ये वाली बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ये बात जाननी हमारी बड़ी बड़ी जरूरी थी, ये तीनों एड्रेसेस जो है वो समझने की किसका क्या काम है एक्चुअली इंटरनेट पे और नेटवर्क में। तो ये लिखा है it is responsible for process to process. अब चलो थोड़ी सी एक और चीज बता देता हूं तुम्हें कि जो डेटा लिंक लेयर है वो तुम्हारी लिंक टू लिंक कम्युनिकेशन के लिए यूज होती है। देखो यहां से, जैसे पिछला एग्जांपल ही लेता हूं, राउटर पे जाना है, ये एक लिंक है, ठीक है, तो यहां से यहां डेटा भेजना है तो mac address काफी है या mac address यूज होता है। इस राउटर को अगले राउटर तक भेजना है तो यहां से यहां, ये दूसरा लिंक है, लिंक वन लिंक टू, तो यहां भी mac address चलेगा, ठीक। फिर मान लो तुम जुड़ते जुड़ते जाते जाते ये एक सर्वर है, ये एक दूसरा सर्वर है, है ना, ये आईएसपी से ऐसे जुड़े हुए हैं व्हाटएवर। तो इसका क्या है फिर तुम्हारा अपना आईपी वन, इसका आईपी टू, इसका आईपी थ्री। पूरी दुनिया में, पूरे इंटरनेट पे, पूरे नेटवर्क में पहचान अगर देनी है तो फिर आईपी चाहिए होगा जी। देखो कि भाई आईपी वन को आईपी टू से जुड़ना, मान लो ये फेसबुक का सर्वर होता तो ये जीमेल का, तो मेरे को जीमेल से नहीं फेसबुक से जुड़ना है, तो this is the connection you want. तो उसके लिए कौन सा एड्रेस जरूरत पड़ी, ip address. अब उधर भेजने के लिए सिर्फ आइडेंटिफिकेशन होगी, भाई आईपी ने बता दिया सोर्स है, ये बता दिया डेस्टिनेशन है। अब वहां भेजना है तो आपको मैक ही चाहिए होगा। तो कितने सारे लिंक क्रॉस करने हैं, ये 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 सारे जो लिंक क्रॉस करके जाते हो, तो ये फिर अगेन तो दोनों एड्रेसेस यूज होने हैं। एक्चुअल डेटा जब आप लिंक टू लिंक भेज रहे हो तो मैक ही यूज होना है, पर पहचान करने के लिए मैक यूज नहीं होना, उसके लिए आईपी यूज होना है। फिर बचा कौन सा, पोर्ट, कि भाई अगर एक पीसी ने एक ही काम करना होता तब तो दोनों एड्रेस काफी थे, आईपी और मैक। अब पुराने जमाने के अगर इनिशियल डेज ऑफ आप हार्डवेयर एंड नेटवर्क यूज करो या बात करो तब ये ठीक है, लेकिन अगर आप सोचो एक टाइम पे आपको अगर दो वेबसाइट चलानी हो तो क्या आप दो लैपटॉप या दो पीसी या दो मोबाइल यूज करोगे? No. So then there was this concept of multiplexing by using port numbers at transport layer. कैसे भाई, आप इसी ब्राउजर में you can use one more tab.
by the same IP, let's say IP1, and the same MAC, let's say uh, MAC A, you can make multiple sessions to multiple destinations. कैसे? फिर आइडेंटिफिकेशन के लिए आपने क्या यूज कर लिया था? Port number. तो मल्टीपल प्रोसेसेस को आप एक साथ अपने डेस्टिनेशन तक भेज सकते हो by using the same IP and MAC, that is known as the multiplexing. तो इससे तुम्हारी कॉस्ट रिड्यूस होती है और तुम्हारी प्रोसेसिंग फास्ट होती है at the cost of complexion of your complexity of your design and hardware, software and hardware. But वो तो एक ट्रेड ऑफ जबरदस्त है ना अगर मिल रहा है अपने को, क्योंकि आजकल <clears throat> अपने पास ना तो प्रोसेसिंग की कमी है ना स्टोरेज की कमी है। इनोवेशन जितना डालते जाओगे that much fruitful it will be for the applications and the user. So it's like that.